नमस्कार जन्ता के लिए जन्ता की अबाद जन्ता समचार में आपका स्वागत हैं मैं मुद अमन्ना आईए देखते हैं आज की खबरे सावन सोमवार के मा में हम आपको घर वैठे एक ऐसे शिम मंदिर के दर्शन करा रहे हैं जिसकी स्थाप नाव राजा मली ने नर्मदा घाट के किनारे की थी जिसे पुरे भारत में लच्मी नरायन मंदिर के नाम से जाना जाता है जबलपूर के नर्मदा घाट के किनारे इस देट गोपालपूर में ग्यारा सो वज़ पुराना यह मंदिर है लच्मी नरायन मंदिर इस मंदिर को लोग पच्मड़ा मंदिर के नाम से भी जानते हैं वैसे तो 27 शिवलिंग इस मंदिर में स्थापित है लेकिन देश की बारा जोतिलिंग के मुरत इस मंदिर में नजर आती है इस मंदिर में लोगों की गहरी आस्था जुड़ी हुई है क्योंकि इस प्राचीन मंदिर कर निर्मार 18 सदी में राजा बली ने किया था कहते हैं कि राजा बली ने नर्मदा घाट के किनारे एक यग किया था और यगी के दोरान राजावली हर दिन एक शिवलिंग का निर्मार करती थे और उस शिवलिंग को मा नर्मदा में विसरजित कर दिया करती थे निर्मदा किनारे स्थित इस मंदिर में भारी संख्या में लोग दूर दूर से राजावली के द्वारा इस्थापित किये गए शिविलिंगों के दर्शन करने आते हैं और मंदिर में शिविलिंगों के दर्शन कर अपने आप को धन्य समस्ति हैं और मानते हैं कि इस मंदिर मे आने से हर समस्या का समधान निकल जाता है आए यहां पर लगवख 1111 153 तो उन्होंothy आए किए तो निए प्रस्णे किया तो भगवान ने उन्हें प्रस्ण किया राजबली ने और राजबली नै तो राजबली ने फिर्ज रजाम स वन्हें डशी ड़्म यह थे की तो यहां पर पर नर्मदा जी प्रकट होई पर यहाँ पर पंचयत लगी तो यहाँ पर पंचयत लगी तो यहाँ पर निर्णे हुआ कि क्या करना चाहिए तब यहाँ पर पंचयत में यह निर्णे हुआ कि आप जो भी सिबिलिंग बनाएंगे वह सब कंकर में परिवतन हो जाएंगे इसलिए तो यही वर्णन आता है कि जित्ते भी जो सिब्लिग बनाते थे वह सब कंकड हो जाते तो वहीं से वर्णन मिला है कि जित्ते भी कंकड समसंकर माने जाते हैं अभी कुछ तिन पहले ही निपाल पश्पतिनाथ से आये थे लोग यहां पर दर्शन किया पश्पतिनाथ मंद्र में दर्शन किया लक्षमिन जी का 12-12 जोतिलिंग का दर्शन किया है और अपने अनिकों प्रकार से जो भी मनोकामनाय होती है आते हैं जिनकी पूर्ण हो जाते हैं वस्रिद्धा से जो भी यहां पर बंदा भगवान की भंडाराई प्रशाद जो भी करते हैं कि यहां पर पूरे 27 शिविलिंग बिराजवान है पूरे मंदर में परांगण में द्वादस जोधिलिंग तो इस्थापन है तो उनकी समाधियों के इस्थान पर सिविलिंग इस्थापन है तो जी पंडित बिर्श की शूर सास्त्री यहां पर शिद्धालों लोग यहां पर आते हैं और पूजा अर्चना करते हैं और अपनी मनों कामना को पूर करते हैं और आर्शिबाद लेके जाते हैं यह जावलपुजले में नगरपरशर भेडागाट है मान नवदा का पावन्त तथ है जिसमें लमहेटा घाट गौपालपूर सित नगरपरशर कंद्र का आता है यह वाजा भ्रगु की तपोस्तिली ही रही है और यह नर्वदा तथ के किनार गोपाल प्रोग्राम में जिसके चावतरा बारा जोतिलिंग की स्थापना है इसके अगर आप चावतर परक्रमा में परिक्रमा करेंगे तो पांच मठ बनी हो जिसमें भगवान शिव के शुरूप भवन भवन शुरूप भवान शुरूप बराजमान है और चुकि एह तो मानता है कि नर्वदा तट पर बगवान शुरूप क शुरूप कहलाता है जो स्वयमशित दोते है यहां पर भवान स्थीव की जादा मानता है यहां जहां इंगे शु ब्वन शुरूप लों दखाई देंगे आप देख रहे हैं जनता के लिए जनता की आवाज जनता समचार अन्य खबरों के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें